Hello students, welcome to Magnet Brains. यहाँ पर आ गए हम अपने काव्य खंड का नया और आखिरी Chapter लेकर। कौन सा Chapter है हमारा? naye ilake mein और khushboo rache haath। देखिए ये दो कविताएं हैं, तो इन दोनों कविताओं को हम आपको अलग-अलग समझाएंगे। दोनों की कविताओं का मतलब अलग-अलग है, मतलब जो एक टॉपिक लिया गया है वो सबका अलग-अलग है। तो सबसे पहले देखते हैं इसके रचयिता कौन है। इसके रचयिता हैं अरुण कमल जी। तो उन्होंने जो हमें पहली कविता बताई है, पहली कविता हमारी कौन सी है? naye ilake mein. तो naye ilake mein ये आजकल की समस्या के ऊपर है। क्या है? नया नया कंस्ट्रक्शन होता जा रहा है, मतलब हर जगह कहीं पे भी अगर खाली जगह है तो वहां पर आपको नए नए मकान या बिल्डिंग्स या मॉल कुछ भी बन जाता है, बन जाता है। तो राहों की जो पहचान होती है, जैसे कभी हम लोग कहीं जाते हैं तो हम लोग ये देखते हैं कि हाँ एक घर है, उस घर के बाद से हमें मुड़ना है, या एक मैदान पड़ा है, हम जा रहे हैं, जैसे हम कहीं गए, किसी एक naye ilake mein गए, कोई एक नई जगह गए, उस जगह पर हम गए तो हम देखते हैं कि उसको हम माइलस्टोन क्या बनाते हैं, एक बड़ा सा मैदान है और मैदान के बाद हमें राइट टर्न लेना है या लेफ्ट टर्न लेना है। फिर लेने के बाद हमको क्या करना है, फिर हम लेफ्ट टर्न लेंगे एक बरगद के पेड़ के पास से या पीपल के पेड़ पास से, और उसके बाद से चौथा घर हमें हमें जाना है। तो इस तरीके से हम किसी भी घर को पहचानते हैं, ये जो हमारा कंस्ट्रक्टेड एरिया होता है उससे हम पहचानते हैं। लेकिन अब अगर हम उसी इलाके में आज से पाँच छः साल बाद या मान लीजिए हम एक महीने बाद भी गए तो उस खाली मैदान में कंस्ट्रक्शन हो गया, तो अब हमारा पहली जो पहचान थी वो उसी जगह खत्म हो गई। अब हम क्या करेंगे, क्योंकि हम पहचान ही नहीं पा रहे हैं कि अब हमें क्या करना है। तो उस कंडीशन में क्या होता है, हमारी पहचान खो जाती है कि हम कहाँ जाएं। तब हमारे लिए वो इलाका क्या हो जाता है, नया हो जाता है। तो अरुण कमल जी ने हमको यही समझाते हुए ये पार्ट हम हमारे कविता हमारे सामने रखी। चलिए देखते हैं उन्होंने हमें क्या समझाया है। तो क्या है पहला, naye ilake mein, ये हमारी पहली कविता है। तो पहली कविता में, इन नए बसते इलाकों में जहां रोज बन रहे हैं नए नए मकान, मैं अक्सर रास्ता भूल जाता हूं। तो क्या बोल रहे हैं कवि कि इन नए बसते इलाकों में, मतलब वो जहां पर रोज नया कंस्ट्रक्शन हो रहा है, मतलब नई नई इमारतें बनाई जा रही हैं, भवन बनाए जा रहे हैं, उन जगहों पर क्या होता है, जहां रोज बस रहे नए मकान, यानी कि एक हर रोज एक नया मकान बनकर खड़ा हो जाता है। मैं अक्सर रास्ता भूल जाता हूँ क्योंकि इन्हीं जगहों से मैंने अपने रास्ते की पहचान बना रखी थी, और जब इनमें नए मकान बन जाते हैं तो मैं अपने रास्ते की पहचान को खो देता हूँ, और खोने के कारण क्या है, मैं रास्ता ही भूल जाता हूँ।
तो ये सिंपल तीन लाइन का था, लेकिन इस तीन लाइन को भी हमें समझाते हुए लिखना है। कैसे समझाएंगे देखिए, प्रस्तुत पंक्तियों में कवि शहर में हो रहे अंधाधुंध निर्माण के बारे में बताया है। यानी शहरों में जो एकदम अप्रत्याशित रूप से जगह-जगह निर्माण हो रहा है उसके बारे में इन्होंने हमको बताते हुए कहा है। रोज कुछ ना कुछ बदल ही जाता है, यानी किसी ना किसी जगह पर कोई चीज बदल जाती है। या आपके घरों के आसपास भी ऐसी चीज होती होगी। आप जिस जहां रह रहे हैं कभी वहां कहीं पड़ोस में कोई बिल्डिंग बन गई, कोई नया मकान बन गया, तो हर जगह कुछ नया बन रहा है। आज अगर कुछ टूटा हुआ है या कहीं खाली मैदान है, यानी कि अगर कोई मकान पुराना सा है, टूट गया है या कहीं खाली मैदान पड़ा हुआ है, तो कल वहां बहुत बड़ा मकान बन चुका होगा। यानी कि दूसरे ही दिन वहां पर एक नए मकान के बनने की आमद हो जाती है। नए मकान बनने के कारण रोज नए इलाके भी बन जाते हैं और जब नए मकान बन जाते हैं तो क्या इलाका नया हो जाता है, क्योंकि उस जगह की जो पुरानी छाप थी वो मुट जाती है और उसकी जगह क्या आ जाती है, नई छाप आ जाती है। तो वो इलाका कैसा हो जाता है, नया हो जाता है। जहां पहले सुनसान रास्ता हुआ करता था, आज वहां काफी लोग रहने लगे और चहल पहल दिखने लगी। यही कारण है कि लेखक को रास्ते पहचानने में तकलीफ होती है और वह अक्सर रास्ता भूल जाता है। तो यही बताया कि हर जगह जहां पर खाली जगहें थी वहां पर जो है नए नए मकान और नए नए निर्माण होने के कारण जो है कवि अक्सर जो है रास्ता भूल जाता है। नेक्स्ट, धोखा दे जाते हैं पुराने निशान, खोजता हूं ताकता पीपल का पेड़, खोजता हूं ढहा हुआ घर और जमीन का खाली टुकड़ा जहां से बाएं मुड़ना था मुझे। फिर दो मकान बाद बिना रंग वाले लोहे के फाटक का घर था एक मंजिला। तो क्या है यहाँ पे इन्होंने दिया, धोखा दे जाते हैं पुराने निशान। तो कहने का मतलब जो पुरानी पहचान हुआ करती थी वो अक्सर धोखा दे जाती है, क्योंकि घर पहुंचने के लिए जो पुरानी पहचानें थी कि इस मकान से हमें बाएं या दाएं मुड़ना है, वो पहचान हमको धोखा दे जाती है। यानी कि जो पहले से बने हुआ मकान था वो हमें धोखे निशान दे जाते। खोजता हूँ ताकता पीपल का पेड़, और मैं खोजता हूँ उस पीपल के पेड़ को जो जहां से मुझे रास्ता बदलना था। यानी कि एक पीपल का पेड़ था जो बहुत बड़ा सा पीपल का पेड़ था, मैं खोजता हूं खोजता हूँ ढहा हुआ घर, और मैं ढूंढता हूँ वो ढाया हुआ घर, मतलब जो आधा गिर चुका हुआ घर है, मैं उस घर को खोजता हूँ। और जमीन का खाली टुकड़ा जहां से बाएं, और उस जमीन के काले टुकड़े को ढूंढता हूं जहां से मुझे बाएं मुड़ना था, यानी कि उस जमीन का टुकड़ा खोजता हूं जहां से मुझे बाएं मुड़ना था। फिर दो मकान बाद बिना रंग वाले लोहे के फाटक का, और जहां से बाएं मुड़ गए उसके बाद दो घर बाद, यानी फिर दो मकान बाद, यानी कि जब वो बाएं मुड़े तो वहां से दो मकान के बाद जो है जिस घर का आना था वो मेरी मंजिल थी, यानी कि उस घर तक मुझको पहुंचना था। तो क्या हुआ, अक्सर रास्ता भूल जाता हूं क्योंकि ये सब जगह जो पहचान है वो अब धुंधली होती जा रही है या मिटती जा रही है। कौन कौन सी? ढहा हुआ घर, पीपल का पेड़, खाली मैदान, ये सभी जगहें अपना रास्ता बदल लेते हैं और नतीजा क्या होता है कि मैं अपना रास्ता भूल जाता हूँ। तो कैसे लिखेंगे इसको? इन पंक्तियों में लेखक ने अपने रास्ते भूल जाने के कारण बताए हैं कि किन किन कारणों से वो रास्ते को भूलते हैं। लेखक ने जिस घर, जिस मैदान और जिस फाटक को अपने लिए चिन्ह बना के रखा था कि ये मकान जो है यहाँ से आगे बढ़ना है, वहां से बाएं मुड़ना है, तो बनाकर रखा था, जिन्हें देखकर उन्हें ये पता चलता था कि वह सही रास्ते पर चल रहे हैं। यानी कि जिन रास्तों को उन्होंने पहचान बनाया था और आगे बढ़ रहे थे, उनको लगता था कि ये एकदम सही रास्ते हैं, पहचान बनाई हुई थी। उन चिन्हों में अब कोई भी जगह नहीं है, वो चिन्ह क्या है, बदल चुके हैं, वो अब चिन्ह बचे ही नहीं, अर्थात ढहा हुआ घर, पीपल का पेड़ भी नहीं है और ना ही वो खाली मैदान है। तो ये सारे ही चिन्ह मिट चुके हैं। अब लेखक को खोजने के बाद भी उन्हें पुराना पीपल का पेड़ नहीं दिखाई देता और ना ही अब उन्हें टूटा हुआ घर दिखता है जिसे देखकर वे रास्ता पहचानते थे, ना ही अब उन्हें वह खाली जमीन कहीं दिखाई देती है जहां से लेखक को बाएं मुड़ना होता था। यानी कि ये सारी ही जगहें जो हैं अब नष्ट हो चुकी हैं। उसके बाद ही उनका जाना पहचाना एक बिना रंग वाले लोहे के फाटक का घर जो था वो उनको उनका घर था। लेकिन अब ये सारे रास्ते, अब वहां तक वो पहुंचे कैसे अपने घर तक, क्योंकि वो सारी पहचाने मिट चुकी हैं। अब उस जगह क्या हो गए हैं, नए नए कंस्ट्रक्शंस हो चुके हैं।
और मैं हर बार एक घर पीछे चल देता हूँ या दो घर आगे जो है ठम ठमकाता हूँ। तो कहने का मतलब क्या है कि जब मैं वहां पहुंचता हूं तो मुझे गलती हो जाती है, या तो मैं एक घर पीछे चला जाता हूं या दो घर आगे चला जाता हूं। मतलब जिस घर पहुंचना चाहिए था उस घर में ना पहुंचकर क्या होता है, ये एक घर पहले खटखटा देते हैं या दो घर बाद खटखटा देते हैं। उनको पता ही नहीं चलता कि उन्हें किस घर में जाना है। इन्हीं कारणों की वजह से लेखक हमेशा रास्ता भटक जाता है। वह कभी भी सही ठिकाने तक नहीं पहुंच पाता। या तो वह दो घर आगे निकल जाता है या एक दो घर पहले ही रुक जाता है। यहाँ रोज कुछ ना कुछ बन रहा है, यानी कि वो अपने सही मंजिल पर नहीं पहुंच पाता है इन हो रहे नए हो रहे निर्माणों के कारण। रोज कुछ घट रहा है, यहाँ स्मृति का भरोसा नहीं, यानी कि यहाँ पर रोज कुछ ना कुछ नया बन रहा है। तो जो यादों में हमने अपने जो चिन्हों को बना रखा था रास्तों को पहचानने के लिए, जब वो नई चीज़ें बन जाती हैं तो हमारी जो स्मृतियां थी वो हमें अपने साथ नहीं रख पाती, यानी अपने याद में जो हमने रास्ता बना रखा था वो हमें याद ही नहीं रहता। क्यों? क्योंकि हर रोज यहाँ पर कोई नई चीज़ बन जाती है और हमें समझ में ही नहीं आता कि हमें जाना कहाँ है। तो कैसे लिखेंगे, यहाँ रोज कुछ ना कुछ बन रहा है, यानी कि कोई नया या नया निर्माण हो ही रहा है, किसी ना किसी इमारत का निर्माण हो रहा है, जिसकी वजह से आप अपने रास्ते को पहचानने के लिए किसी इमारत या पेड़ की स्मृति बना सकते हैं। तो नहीं, इन जो स्मृति बनाते हैं उन्हें आप बना ही नहीं पाते, क्योंकि आज अगर हमने किसी पेड़ को स्मृति बनाया कि हमें इस जगह से मुड़ना है, तो पता चला नए निर्माण के चक्कर में वो पेड़ ही कट गया, वो स्मृति ही नहीं रही, वो पेड़ ही नहीं रहा, तो हमारी स्मृति ही नहीं रहेगी। क्या पता कल उसकी जगह पर कुछ और बन जाए और आप रास्ता भटक जाएं। तो उस जगह पर क्या होगा, कोई नई चीज बन जाएगी और वो स्मृति जो हमारी एक पेड़ की थी वो रहेगी नहीं, तो हमारा रास्ता भटक जाना बिल्कुल लाजमी सा है कि हम रास्ते को भटक जाएंगे। एक ही दिन में पुरानी पड़ गई पड़ जाती है दुनिया, जैसे बसंत का गया पतझड़ को लौटा हूं, जैसे बैसाख का गया भादों को लौटा हूं। अब यही है उपाय कि हर दरवाजा खटखटाओ और पूछो क्या यही है वो घर। तो यहाँ पर क्या कह रहे हैं, एक ही दिन में पुरानी पड़ जाती है दुनिया, यानी कि एक ही दिन, आज जाने के बाद मैं कल जाऊंगा तो एक ही दिन में वहां पर इतना कुछ बदल जाता है जैसे कि सब कुछ बदल गया। जैसे कि बसंत का गया पतझड़ लौटा हूं, यानी कि मैं बसंत में उस जगह से गया था और वापस जो है पतझड़ में लौट रहा हूं। इतना एक मौसम बदल जाए, एक दिन के अंदर वहां उस जगह पे इतना बदलाव हो जाता है जैसा कि एक मौसम में बदलाव होता है। मौसम कैसे, बसंत कैसा मौसम होता है जहां पर हर फूल, नई पत्ती, नया रंग, चारों तरफ सुंदरता होती है। और पतझड़ क्या होता है, एकदम से मौसम का परिवर्तन होता है कि सारे पत्ते झड़ जाते हैं। तो उन्होंने क्या बोला, एक दिन में यहाँ पर पूरी दुनिया बदल जाती है, सारा जितना चित्र है वो बदल जाता है। मानो जैसे बसंत का, मैं बसंत मौसम में गया था और पतझड़ में वापस आया हूं। जैसे बैसाख का गया भादों में लौटा हूं। तो जैसा कि मैं बैसाख मौसम में गया था और भादों के मौसम में लौट रहा हूं, अर्थात बैसाख यानी गर्मी के मौसम में गया था और भादो मतलब बारिश के मौसम में मैं वापस लौट रहा हूं। तो एक एक मौसम के बदलाव में एक दिन में इतना बदलाव आ रहा है जितना पूरे पूरी एक एक ऋतुओं के बीच में बदलाव आ रहा है। तो यहां पर यह बताया। फिर अब यही है उपाय कि हर दरवाजा खटखटाओ। अब क्या है, एक दिन में इतना परिवर्तन हो रहा है कि मैं अपने रास्ते को पहचान नहीं पा रहा, अपने घर को नहीं ढूंढ पा रहा। तो उसका नतीजा क्या होगा कि अब नतीजा यही है कि हर एक घर का दरवाजा मुझे खटखटाना पड़ता है और पूछना पड़ता है क्या ये वही क्या ये वही घर है जहां जो मेरी मंजिल है। मैं हर एक दरवाजे को खटखटाता हूं और पूछता हूं कि क्या यही वो घर है जो मेरी मंजिल है। तो यहाँ क्या है, कवि ने शीघ्र होते हुए परिवर्तन के बारे में बताया है। शीघ्र मतलब बहुत जल्दी जल्दी परिवर्तित हो रहा है। ऐसा नहीं है कि कवि बहुत समय के बाद यहाँ लौटा है, वो बहुत दिनों बहुत समय के बाद नहीं लौटा, वो तो जबकि एक दिन में लौट रहा है, इसलिए उसे सब बदला हुआ प्रतीत हो रहा है। ऐसा नहीं कि वह बसंत के बाद पतझड़ को लौटा है, ऐसा नहीं कि वह बैसाख को गया और भादों को लौटा है, वह तो कुछ ही दिनों में वापस आया है। मतलब वो कुछ ही दिन में वापस आया है, यानी तीन चार दिन में या एक दिन में वापस आया है, लेकिन फिर भी उसे सब बदला हुआ दिख रहा है और वह अपना घर भी नहीं पहचान पा रहा। अब तो एक ही उपाय है कि कवि हर एक घर को खटखटाए और पूछे क्या यही वह घर है, मतलब खटखटाए कि और जहां पे उसको जाना है वो पूछे क्या यही वो घर है जहां मुझे पहुंचना है। समय बहुत कम है तुम्हारे पास, आ चला पानी डहा आ रहा आकाश, शायद पुकार ले कोई पहचाना ऊपर से देखकर। तो यहाँ पर इन्होंने क्या हमको बताया, समय बहुत कम है तुम्हारे पास, यानी कि मुझे अपने घर तक जो घर ढूंढ पाने का समय भी बहुत कम है। ऐसा प्रतीत हो रहा है जैसे बारिश, यानी बारिश होने वाली है, ठीक है, और मेरे पास बिल्कुल भी समय नहीं है उससे बट, बचने का, यानी आ चला आ, आ चला पानी डहा आ रहा है आकाश, यानी कि जो है मेरे पास अब समय नहीं बचा है, यानी कि अब रोज रोज इतना टाइम ही बचा और जो है बादल घिरे चले आ रहे हैं, अर्थात बारिश का समय है, बारिश होने वाली है। शायद पुकार ले कोई पहचाना ऊपर से देखकर, और मैं जो हूं अपने घर को ढूंढ रहा हूं और घर नहीं ढूंढ पा रहा, तो अब मैं यही चाहता हूं कि ऊपर छत के ऊपर खड़ा हुआ कोई मुझे देख ले और पहचान ले कि, और जिससे मैं पहचान लूं और मैं उस घर में पहुंच जाऊं। तो कैसे लिखेंगे, भटक जाने के कारण कवि अभी तक अपना घर नहीं ढूंढ पाए हैं और अब ऐसा प्रतीत हो रहा है कि बारिश होने वाली है। अब क्या है, भटक रहे हैं, उनको घर नहीं मिल रहा है, तो बारिश होने वाली है। कवि के पास समय बहुत ही कम है। अब तो कवि इसी आस में बैठा है कि काश कोई जाना पहचान का व्यक्ति उन्हें देखकर पहचान ले, यानी कि घर के पास कोई जाना पहचाना व्यक्ति उन्हें देखकर पहचान ले कि हाँ यही तुम्हारा घर है, क्योंकि मौसम बदल रहा है और समय भी उनके पास में नहीं है। तो यहाँ पर ये हमारी पूरी कविता हमने खत्म की। अब हमारी नई कविता जो शुरू हो रही है वो है खुशबू रचे हाथ। अब यहाँ पर खुशबू रचे हाथ का अर्थात मतलब है कि जो हमारे आसपास सुगंध फैलाने वाली चीजें होती हैं, इसमें जो बताया गया है अगरबत्ती। अगरबत्ती जो इस कविता में बताई गई है ये हमें हमारे आसपास बहुत खुशबू फैलाती है, बहुत ज्यादा, हर कहीं पे भी हम जला दे खुशबू फैलाती है। लेकिन ये अगरबत्तियां बनती कहाँ हैं? उन गंदी बस्तियों में जहां आसपास बहुत गंदी और बहुत बहुत ही गंदी स्मेल्स भी आती है, मतलब बहुत गंदी महक आती है, बदबू आती है जिसको बोलते हैं। तो नतीजा क्या है, वो खुशबूदार चीज जो है वो बहुत ही गंदी और बदबू भरी जगह में बनती है। तो उन हाथों ने, जिन हाथों ने, जिन हाथों में कटे फटे जगहों का नाम बताया है उन्होंने, फिर जो हाथ इनको बना रहे हैं उन हाथों की क्या कंडीशन है ये उन्होंने बताई है। तो इसीलिए उन हाथों के बारे में यहाँ बताया जा रहा है जो हमारे लिए खुशबू रचते हैं, ठीक है, हमारे लिए जो खुशबू बना रहे हैं उन हाथों के बारे में ये चीज बताई गई है। चलिए देखिए क्या बोलते हैं कवि। कई गलियों के बीच कई नालों के पार, कूड़े कूड़े करकट के ढेरों के बाद, बदबू से फटते जाते इस टोले के अंदर खुशबू रचते हैं हाथ, खुशबू रचते हैं हाथ। तो अब क्या दिया है, जीवन का कठोर परिदृश्य बताया है, ठीक है, जहां पर ये खुशबू रची जा रही है, अर्थात अगरबत्तियां बनाई जा रही हैं। तो वहां का परिदृश्य क्या है, पहले हम वहां का सिनेरियो बता रहे हैं कि वहां का दृश्य कैसा है जहां पर रचा जा रहा है। कैसा, कई गलियों के बीच कई नालों के पार, यानी कि बहुत सारी नाल, नल, जब गलियों को हम पार करते हैं और बहुत सारे नालों को पार करते हैं, यानी कई पतली पतली गलियों के बीच बीच में और कई नालों को पार करने के बाद बहुत ही कूड़े के कूड़ा और करकट के ढेर, और बहुत सारे कूड़े करकट के ढेर, जगह जगह गंदगी जमा हुई है और जो कूड़े करकट के ढेर से बेइंतहा बदबू आती है, बहुत ज्यादा बदबू निकल रही है। वो जो कूड़े करकट के ढेर जो जमा है उनसे बहुत ज्यादा बदबू निकल रही है। टोले के अंदर, ये सब वो टोला यानी उस मोहल्ला, टोले मतलब मोहल्ले के अंदर, जिस मोहल्ले में जो है अगरबत्ती बनाई जा रही है, यानी हमारे लिए जो खुशबू रच रहे हैं हाथ, वो कहाँ पर है, बहुत कई गली, पतली पतली गलियों के बीच में और नालों के पार कूड़े करकट के ढेर जहां से बेइंतहा बदबू आ रही है, उन मोहल्लों उन मोहल्लों में, उन इन सब के पार एक मोहल्लों में रची जाती है कहाँ, अगरबत्तियां, जो हमारे बीच खुशबू फैलाती हैं। तो यहाँ क्या दिया है, कवियों ने इन पंक्तियों के में जीवन के कठोर यथार्थ को दर्शाया है। जिस प्रकार कमल कीचड़ में ही खिलता है, उसी प्रकार कवि ने बताया है कि वातावरण को सुगंधित कर देने वाली अगरबत्ती गंदी झुग्गी झोपड़ियों में ही बनाई जाती है। ऐसी बस्तियां जहां गंदे नाले निकलते हैं, कई सारे गंदे नाले निकलते हैं, जहां पर कूड़े करकट का ढेर लगा हुआ है, मतलब बड़े बड़े कूड़े करकट का ढेर लगा है, बदबू से भरी गंदी बस्तियां। और क्या है, वो जो बस्तियां हैं कैसी हैं, बदबू से भरी पड़ी हैं, रहने वाले लोग ही खुशबूदार अगरबत्तियां बनाते हैं। जहां आसपास इतनी गंदगी है वहां पर सबसे खूब जो है खुशबूदार चीज बनाई जाती है। इसीलिए कवि इस कविता में कहा है khushboo rachte hain haath, यानी कि जो हाथ खुशबू रच रहे हैं। उभरी नस, नसों वाले हाथ, जिसे नाखूनों वाले हाथ, यानी कि घिसे नाखूनों वाले हाथ, पीपल के पत्ते से नए नए हाथ, जूही की डार से खुशबूदार हाथ, गंदे कटे फटे हाथ, जख्म जख्म से फटे हुए हाथ, खुशबू रचते हैं हाथ, खुशबू रचते हैं हाथ। तो यहाँ पर क्या दिया है, उभरी नसों वाले हाथ, यानी कि जो अगरबत्तियों को बना रहे हैं।
वो अगरबत्ती की बनाने वाले हाथ कैसे हैं, उनमें मेहनत करते करते जो है नसें उभर आई हैं। जो नसें होती हैं, ये नसें जो हमारी होती हैं ये उभर आई हैं। घिसे नाखूनों वाले हाथ, और उनको बनाते बनाते उनके नाखून घिस गए हैं। अगरबत्तियों को बनाते बनाते क्या हुआ है, नाखून घिस गए हैं। पीपल के पत्ते से नए नए हाथ, अर्थात जो छोटे छोटे बच्चे जिन्होंने अभी हाँ अभी जो है अगरबत्तियां बनानी शुरू करी हैं, उनके हाथ कैसे हैं, जैसे पीपल के नए निकले पत्ते कोमल कोमल से मुलायम होते हैं, तो कुछ हाथ कैसे हैं, पीपल के पत्ते के समान मुलायम हाथ हैं कुछ कुछ हाथ जो अगरबत्ती बना रहे हैं। जूही की डार से खुशबूदार हाथ, और कुछ लड़कियां जो अभी थोड़ी सी बड़ी हुई हैं उनकी पतली पतली जूही की डाली, जूही की डाली जैसी होती ना, पतली पतली कोमल मुलायम सी खुशबूदार, वो हाथ भी हैं जो अगरबत्तियों को बना रहे हैं। गंदे कटे फटे हाथ, और उन अगरबत्तियों को बनाते हुए कैसे हाथ हो गए हैं, गंदे हो गए हैं, कटे फटे हो गए हैं, जख्म से फटे हुए हाथ, और उन हाथों में इतने जख्म पड़ गए हैं तब भी वो हमारे लिए क्या कर रहे हैं, खुशबू रच रहे हैं, अर्थात हमारे लिए वो अभी भी अगरबत्तियां ही बना रहे हैं। कैसे लिखेंगे इसको? अगरबत्ती बनाते बनाते अधिकतर कारीगरों के हाथ घायल हो गए हैं। किसी कारीगर के हाथों में नसें उभरी हुई दिखाई दे रही हैं तो किसी के नाखूनों नाखून अगरबत्ती बनाते बनाते घिस गए हैं। मतलब अब उसमें मसाला थे ना, मसाला चढ़ाते तो वो क्या हुआ, नाखून जो होते हैं वो घिस गए हैं। वहीं दूसरी ओर नए नए बच्चे जिन्होंने अभी अभी अगरबत्ती बनाना शुरू किया है, उनके हाथ पीपल की पत्ती पत्ते की तरह बहुत ही मुलायम और नाजुक प्रतीत हो रहे हैं। उन्हीं बच्चों में से कुछ लड़कियों के हाथ जूही की डाल की तरह पतले और खुशबूदार हैं। बहुत दिनों से काम करते हुए कई कारीगरों के हाथ कट फट गए हैं। उनके जख्मों जख्म भी गंदगी से भरे हुए हैं। गंदगी से भरने का अर्थात जो फट गए हैं उनमें मेडिसिन तक उन्होंने नहीं लगाई और वो जो हैं बहुत ज्यादा गंदे हो चुके हैं। ऐसे हाथ ही हमारे घर में खुशबू फैलाने वाले सुगंधित अगरबत्तियों का निर्माण कर रहे हैं। यही इस गली में बनती है मुल्क की मशहूर अगरबत्तियां। इन्हीं गंदे मोहल्लों के गंदे लोग बनाते हैं केवड़ा, गुलाब, खस और रात रानी। अगरबत्तियां दुनिया की सारी गंदगी के बीच दुनिया की सारी खुशबू रचते रहते हैं हाथ, खुशबू रचते हैं हाथ, खुशबू रचते हैं हाथ। तो इस पैरा में इन्होंने क्या बोला है, यही इस गली में बनती हैं मुल्क की मशहूर अगरबत्तियां, यानी कि पतली पतली गलियां हैं, इन्हीं गलियों में जो है विश्व की मशहूर अगरबत्तियां बनती हैं। खुशबू, जिनकी खुशबू पूरे विश्व में मशहूर हैं, वो कहाँ बनती हैं? इन्हीं गंदी गलियों में बनती हैं। इन्हीं गंदे मोहल्लों में के लोग, यानी कि इन्हीं गंदे मोहल्ले में रहने वाले लोग कैसे क्या बनाते हैं? केवड़ा, केवड़ा की सुगंध, गुलाब की सुगंध, खस की सुगंध और रात रानी की सुगंध वाली अगरबत्तियां। ये सारी सुगंध वाली अगरबत्तियां कहाँ बनती हैं? इन्हीं गंदे मोहल्लों के लोग बनाते हैं। दुनिया की सारी गंदगी के बीच दुनिया की सारी खुशबू, यानी कि इस दुनिया की जो एकदम बदबू गंदगी जो जिस मोहल्लों में व्याप्त है, उन्हीं मोहल्लों में दुनिया की सबसे खुशबूदार अगरबत्तियां बनाई जाती हैं। रचते रहते हैं हाथ, यानी कि इन्हीं गंदे मोहल्लों में जो है ये सारी खुशबूदार अगरबत्तियां रचते रहते हैं हाथ। तो इसको कैसे लिखेंगे हम? प्रस्तुत पंक्तियों में कवि ने हमें यही बताया है कि शहर के बड़े से बड़े घरों में जलने वाली खुशबूदार अगरबत्तियां इन्हीं गंदी बस्तियों और झुग्गियों में बनती हैं, यानी छोटी छोटी जो झुग्गियां झोपड़ियां रहती हैं, या जहां पर हमेशा बदबू भरी रहती है। चाहे कोई भी मशहूर अगरबत्ती हो, जैसे केवड़ा, गुलाब, रात रानी, सभी इसी गंदी बस्ती में रहने वाले लोग बनाते हैं। ये लोग खुद तो इतनी गंदगी एवं बदबू के बीच रहते हैं, लेकिन दूसरों के घरों को महकाने के लिए खुशबूदार अगरबत्तियां का निर्माण करते हैं। इसलिए लेखक ने कहा है, सारी गंदगी के बीच खुशबू रचते हैं हाथ, यानी कि इतनी सारी गंदगियों के बीच में भी क्या रचते हैं हाथ? खुशबू रचते हैं। तो यहाँ पर जो है हम ये चैप्टर हमने आपके लिए फिनिश किया। ये पूरी कविता, दोनों कविताएं हमने आपको समझाई किस तरीके से अरुण कमल जी ने दो अलग-अलग कविताएं आपके सामने प्रस्तुत करी और दोनों का ही अलग-अलग मतलब था कि क्या कहा जा रहा है। तो इस तरीके से हमने पूरा समझाया। I think आपको बहुत अच्छे से समझ में आया होगा। हम जल्दी इसके प्रश्न उत्तर लेकर आपके सामने उपस्थित होते हैं। Thank you, bye bye.